नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं शुभे आपके साथ। bihar विधानसभा चुनाव में करारी हार का सामना करने वाली RLSP पार्टी को अब एक बार फिर से बड़ा झटका लगा है। दरअसल जिस जगह पर पार्टी का दफ्तर है उसकी अवधि के विस्तार करने के लिए Nitish Sarkar ने पूरी तरीके से मनाही कर दी है। इसके अलावा क्या कुछ खबर है आपको बताते हैं। bihar विधानसभा चुनाव में बड़ी पराजय का सामना करने वाली राष्ट्रीय लोक समता पार्टी को एक और झटका लगा है। पिछले कई वर्षों से समता पार्टी का दफ्तर जिस जगह पर चल रहा था उसके उसे सरकार ने अवधि विस्तार देने से इनकार कर दिया है। अलबत्ता RLSP को नया दफ्तर जरूर आवंटित कर दिया गया है। bihar विधानसभा चुनाव में मायावती, देवेंद्र प्रसाद यादव और ओवैसी के साथ मिलकर किस्मत आजमाने वाले RLSP प्रमुख Upendra Kushwaha को चुनाव में बड़ी पराजय का सामना करना पड़ा था। अभी चुनाव के झटके से कुशवाहा उबरने की कोशिश ही कर रहे थे कि उन्हें व्यवस्था ने एक और झटका दे दिया है। भवन निर्माण विभाग ने राजनीतिक दल के रूप में राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के कार्यालय C twenty five East Gardiner Road को अवधि विस्तार देने से इनकार करते हुए पार्टी को दफ्तर संचालित करने के लिए केंद्रीय पुल का आवास संख्या ए वन आवंटित कर दिया है। यह आवास आर ब्लॉक रोड नंबर छह में है। भवन निर्माण विभाग के मुताबिक RLSP को कार्यालय इस्तेमाल के लिए केंद्रीय पुल से जो जगह आवंटित की गई है वह पूर्व की अपेक्षाकृत ज्यादा बड़ी है। उन्हें दो हज़ार आठ सौ अस्सी वर्ग फीट जगह आवंटित की गई है। RLSP को नए दफ्तर के लिए जो जगह दी गई है वह दो वर्ष के लिए है। दो वर्ष बीतने के बाद पार्टी को उस स्थान को बनाए रखने के लिए भवन निर्माण विभाग से इसका नवीकरण कराना होगा। भवन निर्माण विभाग ने आदेश दिया है कि पार्टी को समय पर किराए का भुगतान भी करना होगा। आवंटन को दो वर्ष बीतने के बाद इसका नवीकरण करना होगा, नहीं तो नियमों के अनुसार आवास खाली करा लिया जाएगा। बता दें कि राष्ट्रीय लोक समता पार्टी का कार्यालय C twenty five East Gardiner Road में पिछले पाँच छह वर्षों से संचालित है। इसके पूर्व पार्टी का दफ्तर हड़ताली मोड़ बोरिंग रोड के आसपास हुआ करता था। पार्टी कार्यालय के लिए आवंटित नए परिसर पर Upendra Kushwaha बोले कि उन्होंने अब एक नया परिसर देखा नहीं है। कल ही उन्हें नया कार्यालय परिसर आवंटित किए जाने की जानकारी मिली है। पहले वो इसे देखेंगे, इसके बाद ही वो कुछ कह सकने की स्थिति में होंगे। भवन निर्माण विभाग ने एक ओर जहां राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के कार्यालय परिसर को अवधि विस्तार न देकर नया परिसर आवंटित कर दिया है, वहीं राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का कार्यालय पूर्व की तरह आवास संख्या तेरह में चलता रहेगा। भवन निर्माण विभाग ने इस परिसर को दो वर्षों के लिए अवधि विस्तार दे दिया है। राकंपा का कार्यालय यहां नौ मई दो हज़ार बाईस तक चल सकेगा।